आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज शाम जॉर्ज टाउन में गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली से वार्ता करेंगे। इसमें कई समझौतों पर हस्ताक्षर होने की उम्मीद है। प्रधानमंत्री तीन दिवसीय यात्रा पर आज सुबह गुयाना पहुंचे। प्रधानमंत्री आज दूसरे कैरिकॉम भारत शिखर सम्मेलन में भी भाग लेंगे और इस क्षेत्र के साथ भारत की दीर्घकालिक मित्रता को और बढ़ाने के लिए कैरिकॉम सदस्य देशों के नेताओं के साथ बैठक करेंगे। पचपनवां भारत अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आज गोवा के पणजी में शुरू हो रहा है। भव्य उद्घाटन समारोह शाम पांच बजे पणजी के डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम में होगा। फिल्म कलाकार अभिषेक बनर्जी और भूमि पेडनेकर कार्यक्रम की मेजबानी करेंगे। सूचना और प्रसारण मंत्रालय में सचिव संजय जाजू ने आकाशवाणी से विशेष बातचीत में बताया कि उद्घाटन समारोह में प्रसार भारती ओटीटी का शुभारंभ किया जाएगा।
ओटीटी द्वारा इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर्स को बहुत बड़ी एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी फिल्मों को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। साथ ही साथ हम पूरा आर्काइवल मटेरियल भी उसमें लेके आ रहे हैं, दूरदर्शन का, फिल्म डिवीजन का, हमारे डॉक्यूमेंट्रीज हैं, हमारे फोटोज हैं, उन सबको लेकर इस ओटीटी के साथ में लाया जा रहा है और हमें पूरी उम्मीद है कि ये जैसे जैसे आगे बढ़ेगा ये अपनी एक शख्सियत हासिल करेगा और इसके साथ बहुत लोग जुड़ेंगे।
महोत्सव में इस वर्ष ऑस्ट्रेलिया को विशेष फोकस देश का दर्जा दिया गया है, जिसे अपनी सांस्कृतिक उपलब्धियां प्रस्तुत करने का विशेष अवसर मिलेगा। ऑस्ट्रेलिया के नृत्य समूह के सांस्कृतिक कार्यक्रम में वहां की समृद्ध संस्कृति की झलक मिलेगी। उद्घाटन समारोह में भारत के सांस्कृतिक कार्यक्रम में नब्बे के दशक के हिट नृत्य गीतों पर विशेष प्रस्तुति होगी। टाइमलेस सोल्स शीर्षक से विशेष काव्यात्मक प्रस्तुति में दृश्य, संगीत और कविता के माध्यम से भारतीय फिल्म जगत की महान हस्तियों के योगदान को रेखांकित किया जाएगा। माइकल ग्रेसी निर्देशित बेटर मैन समारोह की उद्घाटन फिल्म होगी। उद्घाटन समारोह में फिल्म निर्माता सुभाष घई, दिनेश विजन और गीतकार प्रसून जोशी सहित भारतीय फिल्म जगत की प्रमुख हस्तियों की उपस्थिति रहेगी। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव आज गुजरात प्रवास पर हैं। वह अहमदाबाद में गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल, गुजरात के वरिष्ठ मंत्रीगण और अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक में हिस्सा लेंगे। बैठक में दोनों राज्यों में जन कल्याण से संबंधित महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा होगी। शाम को भोपाल में मुख्यमंत्री ने कैबिनेट बैठक बुलाई है। इस दौरान कई महत्वपूर्ण प्रस्ताव आएंगे जिस पर मुहर लग सकती है। बैठक के बाद मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव मंत्रियों के साथ फिल्म द साबरमती रिपोर्ट देखेंगे।
लोक निर्माण और नर्मदापुरम जिले के प्रभारी मंत्री राकेश सिंह ने आज रीजनल इन्वेस्टर मीट की तैयारियों के संबंध में समीक्षा बैठक की। आज सुबह प्रभारी मंत्री ने सेठानी घाट पर मां नर्मदा का पूजन अभिषेक किया। इस दौरान उनके साथ राज्यसभा सदस्य माया नारोलिया, सांसद दर्शन सिंह चौधरी सहित अन्य जनप्रतिनिधिगण मौजूद रहे। सात दिसंबर को नर्मदापुरम में होने वाले रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव की तैयारियों को लेकर श्री सिंह ने अधिकारियों से जानकारी ली और आवश्यक दिशा निर्देश दिए। प्रदेश की सभी ऐतिहासिक इमारतें आज विश्व बाल दिवस के अवसर पर नीली रोशनी से जगमग होंगी। बाल अधिकारों और मुद्दे के जागरूकता बढ़ाने के लिए ऐतिहासिक इमारतें अंतर्राष्ट्रीय संस्था यूनिसेफ की ब्लू थीम में रंगी नजर आएंगी। इसे लेकर यूनिसेफ ने मध्य प्रदेश के पर्यटन विभाग और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई के साथ साझेदारी की है। हर साल 20 नवंबर को विश्व बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व बाल दिवस मनाने की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन से हुई। अब कुछ समाचार संक्षेप में। महाराष्ट्र में आज सभी दो सौ अट्ठासी सीटों के लिए मतदान जारी है। महाराष्ट्र की नांदेड़ लोकसभा सीट के लिए भी उपचुनाव हो रहा है। झारखंड में विधानसभा के दूसरे और अंतिम चरण के लिए आज अड़तीस निर्वाचन क्षेत्रों में मतदान जारी है। चार राज्यों की पंद्रह विधानसभा सीटों के लिए भी आज उपचुनाव हो रहे हैं। इंदौर में आज नंदानगर आईटीआई पर रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है। शाम चार बजे तक चलने वाले इस मेले में निजी क्षेत्र की कई प्रतिष्ठित कंपनियां युवाओं को रोजगार देने के लिए आई हैं। आगरमालवा जिले में कल विश्व शौचालय दिवस पर हमारा शौचालय हमारा सम्मान अभियान अंतर्गत स्वच्छता चित्रकला प्रतियोगिता आयोजित हुई। खंडवा जिले में वर्षा जल को संरक्षित करने के लिए बोरी बंधान तकनीक का उपयोग किया जा रहा है। इस प्रयास से पानी का बहाव कम होगा और जल स्तर में वृद्धि होगी। और शिवपुरी जिले के ग्राम कफार में पुलिस ने फैक्ट्री से करीब दो लाख रुपए की नकली डीएपी और खाद बनाने की सामग्री को बरामद किया है। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।